नमस्ते एवरीवन, वीडियो को पूरा देखने के लिए दिल से आप लोग को धन्यवाद। आप सबका Neelam yadav kitchen में स्वागत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की recipe बहुत ही अलग होने वाली है फ्रेंड्स। आज मैं बनाने वाली हूँ Mango Jam। Mango Jam बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, हम सबकी फेवरेट है। इसे हम ब्रेड रोटी के साथ बच्चे को भी दे सकते हैं और ख़ुद भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। पंद्रह से बीस मिनट के अंदर में आप लोग इसे बना करके रेडी कर सकते हैं। इस Mango Jam को देख के कोई कह नहीं सकता है कि ये घर का बना हुआ Mango Jam है। मार्केट जैसा Mango Jam बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे आधा के जी दशहरी आम लिया है हमने। इसे आप कोई भी आम के साथ बना सकते हैं। हमें इसे कट कर लेना है। तो इसका हमने पहले जड़ अलग कर लिया है, उसके बाद से हम इसे तीन पीसेस में कट कर लेंगे और चम्मच या चाकू के सहारे से हमें इसे कट करके निकाल लेंगे। तो देखिए मैं चम्मच से भी करके दिखाऊंगी आप लोगों को और चाकू से भी कट करके दिखा रही हूँ। इसे इसके पल्प निकालना बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। इसे हम लोग चम्मच के सहारा से भी निकाल लेंगे। तो इससे अच्छा चाकू से अच्छा तो मुझे चम्मच से लगता है। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से पूरा क्लीन हो जाता है और बहुत बढ़िया से निकल जाता है। ऐसे करके हमने आम के सारे पल्प निकाल लिए हैं और देखिए बहुत ही ईजिली ये निकल गया। अब हम मिक्सर जार लेंगे और उसमें अच्छे से सारे आम के पल्प को चम्मच के सहारा से इसे इसमें डाल लेंगे फ्रेंड्स। आप बड़े या छोटे साइज़ कोई भी साइज़ के इसमें आम का पल्प डाल सकते हैं। मन करे तो चम्मच से, मन करे तो चाकू से, लेकिन आम को फाइन पीसना होता है फ्रेंड्स। एक भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। गुठलियाँ अगर होंगी तो हमें छानना पड़ेगा, लेकिन हमने अच्छे से इसे फाइन पीस लिया था। तो देखिए अच्छे से बहुत बढ़िया तरीके से प्योरी हमारा आम का रेडी हो गया है। तो देखिए बहुत ही लाइट कलर दिख रहा है। ये मैंगो पे डिपेंड करता है कि मैंगो आपका कैसा है। जो लाइट वाला मैंगो होता है तो उससे लाइट जैम बनता है, जो गाढ़ा वाला होता है उसे गाढ़ा बनता है, यानी कि डार्क कलर। और एक नींबू चाहिए हमें और 500 ग्राम आम के लिए हमें 200 ग्राम चीनी चाहिए। पैन हमने गरम करने के लिए रख दिया था। सारे आम के प्यूरी को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मीडियम फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट तक हमें इसे चलाते हुए पकाना है फ्रेंड्स। पंद्रह बीस मिनट में बहुत अच्छे से हमारा Mango Jam बन करके रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मीडियम आंच पे इसे चलाते हुए रहना है। तो देखिए जैसे जैसे पकेगा हल्का सा कलर इसका चेंज होगा, ज़्यादा नहीं क्योंकि ये मैंने लाइट वाला मैंगो लिया है। जो दशहरी आम होता है उसका अच्छा वाला कलर होता है, एकदम लाइट हल्का येलो में होता है फ्रेंड्स। और जो और सब मैंगो होता है, कोई कोई मैंगो होता है जिसका डार्क ऑरेंज कलर होता है। तो आपके आम पे मतलब डिपेंड करता है कि कैसा उसका कलर आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। बहुत ही मेहनत से मैंने वीडियो आप लोगों के लिए लाया है फ्रेंड्स। तो देखिए पंद्रह मिनट कुक हो जाने के बाद से हम चीनी डालेंगे, यानी कि 500 ग्राम मैंगो है तो 200 ग्राम इसमें हमें चीनी चाहिए होता है। चीनी की मात्रा अच्छा खासा होना चाहिए, तभी हमारा ज़्यादा टाइम तक Mango Jam ख़राब नहीं होता है, अच्छा रहता है। तो देखिए पंद्रह मिनट के बाद जब हमने चीनी डाला, उसके बाद पाँच से सात मिनट और हम कुक करेंगे चलाते हुए। चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है, इसका छींटा पड़ता है फ्रेंड्स। तो देखिए अब हम एक प्लेट में इसका थोड़ा सा बैटर लेंगे और ऐसे तिरछा करके हम इसे दिखाएंगे। तो बिल्कुल भी इसमें से लिक्विड वाला कोई भाग नहीं निकल रहा है। प्लेट में एक दो बूंद छींटा दिख रहा होगा। तो ये इस Mango Jam का है जो मैंने पैन में बनाया हुआ है ना, उसे छींटा पड़ गया है। तो हमारा जैम सेट हो गया है, बूंद बिल्कुल भी नहीं गिर रहा है। एक हमने इसमें नींबू का रस इसमें निचोड़ निचोड़ के अच्छे से इसका डाल दिया है। Mango Jam में नींबू का रस डालना ज़रूरी है फ्रेंड्स, ज़रूर से डालिएगा, बिल्कुल भी इसे स्किप ना कीजिएगा, नहीं तो हमारा Mango Jam जो है ख़राब हो जाएगा और इसका कड़वा कड़वा सा टेस्ट आएगा। नींबू का रस डालने से ना इसका स्वाद उभर के आता है। तो देखिए सात मिनट कुक हो जाने के बाद से हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा हो जाने के बाद एक कांच के जार में डाल लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए अभी हमने अच्छे से इसे ठंडा कर लिया था फ्रेंड्स। ठंडा करने के बाद से हम एक स्पून के सहारा से इसे अच्छे से बारी बारी इसमें हम डाल लेंगे। बहुत ही लाजवाब बन करके रेडी हुआ था। आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद से अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। गाइस प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए ऐसे ही ला सकूं और आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सके। तो देखिए अच्छे से हमने सारे जैम को इसमें डाल दिया है फ्रेंड्स। और देखिए किनारे भी थोड़ा लगे होंगे, लेकिन मैं बाद में क्लीन करके आप लोगों को दिखा दूँगी। तो देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैम हमारा बन करके रेडी हुआ है। कोई भी कह नहीं सकता कि हम लोग इसे घर पे बना करके रेडी किए हैं फ्रेंड्स। ये बच्चे बड़े सारे लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो मैं इसे आप लोगों को ब्रेड में लगा करके दिखा रही हूँ। ब्रेड में इसलिए लगा करके दिखा रही हूँ कि मेरा बेटा जो है ना वो मेरे पास ही खड़ा होकर मेरा बेटा वेट कर रहा है कि मम्मा कब जैम ब्रेड मुझे खिलाएगी। तो इसलिए मैं आप लोगों को लगा, देखिए बार बार उसे वेट नहीं हो रहा था, लगा करके दिखा रही हूँ। तब तक बोल रहा मम्मा जल्दी से दे दो खाने के लिए। उसे वेट बिल्कुल भी नहीं हो रहा था, उसे जैम बहुत पसंद है फ्रेंड्स। तो ऐसे ही आप लोगों को भी और आप लोग के बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है। आप लोग ये recipe ज़रूर ट्राई करें। बाहर का मार्केट वाला हमें केमिकल मिलाया हुआ जैम क्यों देना, जब घर पे हम लोग बना करके रेडी कर सकते हैं। वैसे भी आम का सीज़न आया है तो आप लोग ये recipe ज़रूर ट्राई करें। मैंगो का जो सीज़न आता है तो इसमें मैंगो तो बहुत सस्ता मिलता है, तो आप लोग घर पे इसे किलो दो किलो जितना मन उतना आप लोग बना के खा सकते हैं। अच्छा लगता है फ्रेंड्स, तो ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिएगा। तो देखिए अच्छे से मैंने एक ब्रेड में डाल दिया था जैम और दूसरे ब्रेड में भी जैम आप लोग को लगा करके दिखा रही हूँ। मेरे बेटे का फेस देखिएगा आप लोग फ्रेंड्स, तो कितना ये स्माइल कर रहा है, बेसब्री से ये वेट कर रहा था, खाएगा और खा करके आप लोग को बताएगा। देखिए कैसा लगा उसको, अच्छा लगा बोल रहा था मम्मा अच्छा लगा। और उसके बाद से वो चला गया अपने रूम में खाने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही लाइट बना है ये हमारा जैम, बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्ट अलग तरह का आया था। इसे मैंने ढक्कन लगा के रख दिया था और ये छः महीना आप लोग स्टोर करके फ्रिज में खा सकते हैं। I hope कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए कीजिएगा फ्रेंड्स। तब तक के लिए take care and bye bye.